हे गाइस, क्या आप परेशान हैं? Lockdown के बाद आप अपने parlour में किस तरीके से Eyebrow करेंगे सेफ्टी के साथ और कैसे करेंगे? तो मैं आपको यहाँ पर पाँच छः आइडियाज़ देने वाली हूँ, बहुत सिंपल सिंपल, बिना पैसा खर्च किए। आप पूरी video को लास्ट तक देखिएगा, बहुत अच्छे लगेंगे आपको मेरे आइडिया किस तरीके से बनाएंगे eyebrow. Welcome to my channel Naturence Beauty World. क्या हुआ, आपने पहचाना नहीं मुझे? आप सभी इस भेष में ही दिखेंगे तो क्या कर सकते हैं। तो सभी को ये लगाने ज़रूरी हैं। और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि Lockdown के बाद Eyebrow कैसे बनाएं। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, सभी को यही था कि मैम कैसे बनाएंगे। तो आज मैं अपनी इस video में बहुत छोटी-छोटी चीज़ें बताऊंगी आपको जो बहुत अच्छी लगेंगी और आपको ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ेगा और आप सेफ रहेंगे, आपका क्लाइंट भी सेफ रहेगा। सबसे मेन होती है हमारी Eyebrows हमारे parlour में, जो बहुत करीब से करनी होती है हमें, और करीब से करेंगे तो हमें खतरा बना रहेगा। तो चलते हैं किस तरीके से करेंगे Eyebrow ये बताऊंगी, और आप और भी अच्छा देखना चाहते हैं तो मैंने नेक्स्ट video शेयर करूंगी कौन-कौन से प्रोडक्ट आप ले सकते हैं इनके लिए। लेकिन आप अपनी उसमें सैनिटाइज और जो मास्क मैंने लगाया हुआ था वो और ग्लव्स ज़रूर रखें। ग्लव्स डालना चाहते हैं तो ग्लव्स ज़रूर डाल लें ताकि पूरा दिन आप कुछ भी कर रहे हैं और इन्हें बाद में एक दिन काम करके फेंक सकते हैं। यहाँ पर ही आप ग्लव्स यूज़ नहीं करना चाहते, सैनिटाइज करना चाहते हैं बार-बार अपने हाथों को, तो उस तरीके से भी कर सकते हैं।
यहाँ पर आप पहला तरीका देखेंगे, ये मैंने डाली है कॉलर वाली टी शर्ट। आपके पास कोई भी कॉलर वाला कुर्ता है तो आप वो डाल लीजिए। अगर आपके पास कॉलर वाले कुर्ता और टी शर्ट नहीं है तो आप अपने हेयर को खुला रखिए और उसके ऊपर से धागा लेंगे। ये मेरे parlour की अपनी टी शर्ट है, कॉलर वाली, बहुत आसान तरीके हमारे पास। अब यहाँ पर तो मैं अपने बालों को हटा रही हूँ क्योंकि मैं कॉलर के ऊपर से धागा लेके आऊँगी। अगर आप इन सब चीज़ों के बिना धागा लगाएंगे तो आपकी नेक में निशान हो जाएगा, वहाँ से कट सकती है। तो ध्यान रखिए, अगर ये नहीं है तो आप बालों को खुला करके बालों के ऊपर से धागा लाइएगा और इस तरीके से तीन से चार नॉट लगा लीजिए। देखिएगा कितनी अच्छी दूरी रहेगी मेरे और मेरे क्लाइंट के बीच में। मैंने आई और इस तरीके से आप दूरी बनाकर पूरी सेफ्टी के साथ Eyebrow बना सकते हैं, फोरहेड कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। क्लाइंट भी मास्क लगाए रहेगा, आप भी लगाए रखिएगा, और आप ग्लव्स भी डालना चाहते हैं तो भी इजीली डाल सकते हैं, बट ज़्यादा अच्छा रहेगा कि है, बाद में हाथ को सैनिटाइज़ कर लें, वो ज़्यादा बेटर है। और इस तरीके से फॉरवर्ड वगैरह कर लेंगे, काफ़ी स्मूथली चला रहा चल रहा है हमारा थ्रेड, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैंने यहाँ पर भी आपको बता दिया तीन तरीके आप कर सकते हैं। अपना कॉलर वाले कुर्ते का इस्तेमाल, अपनी टी शर्ट का इस्तेमाल, या अपने खुले बाल भी रख सकते हो, बालों के ऊपर से बांध सकते हो। ये है मेरा सेकंड तरीका। आप कॉटन का कोई भी कपड़ा ले लीजिए या बड़ी कॉटन की चुन्नी आती है उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए, चकोर टुकड़े करिएगा ताकि नेक पे बन जाए। बट ये है मेरा अपना इतना बड़ा रुमाल जो हम अपने फेस पर गर्मी में बांधने के लिए लेते हैं, कॉटन का है, इसे नेक पर इस तरीके से बांध लेंगे अगर आपका कॉलर वाला कुर्ता कुछ भी नहीं है और आप जूड़ा बांधते हैं तो। बट सेफ रहेगा अगर आप बाल को ही ओपन कर ले तो हमें इन कपड़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस तरीके से दो से तीन नॉट लगाएंगे आप कपड़े के ऊपर, आपकी नेक बिल्कुल सेफ रहेगी। और फिर से यहाँ पर मैं बता रही हूँ, आप पाउडर भी यूज़ कर रहे हो अपने क्लाइंट के तो कॉटन को छोटा सा लीजिए ताकि वो इसी क्लाइंट पे यूज़ हो और बाद में आप इसको फेंक दें। मैंने अभी पाउडर लगा लिया, मैं इसी कॉटन से एक्सटेंशन लगा लूँगी बाद में और फिर उसे फेंक दूँगी। मेरी एक ही कॉटन एक ही क्लाइंट पे इस्तेमाल होगी तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। और देख सकते हो थ्रेड नेक में बंधने के बाद कितना स्मूथ चल रहा है, कितना अच्छा चल रहा है और हम दोनों के बीच दूरी भी बहुत अच्छी है, तो आप आसानी से बना सकते हैं। और मेरा हाथ देख रहे हो कितना फास्ट चल रहा है, जैसे मैं हमेशा चलाती हूँ मुँह में धागा लेने के बाद भी या इस तरीके से भी। Eyebrows आप इनकी देख सकते हैं, एक हो गई है तो इसे खोल लेंगे। ये था मेरा दूसरा तरीका। अब हम चलते हैं तीसरे तरीके की तरफ। ये वाला मास्क अगर आपके पास ब्लैक वाला मास्क नहीं है, वो थोड़ा मोटा होता है, इसमें तीन चार लेयर होती है, तो आप तीन चो तीनों चारों लेयर्स को पकड़ के टाइट से एक छोटी पिन लगाएंगे, सेफ्टी पिन, और सेफ्टी पिन के चारों तरफ धागे को लपेट देंगे टाइट से और उसके बाद इस तरीके से करेंगे आप Eyebrows. तो ये तीसरा तरीका आप देख सकते हो कितनी सेफ है, इनमें आपका कोई खर्चा नहीं होगा, बस सैनिटाइज यूज़ करिएगा सभी जगह पर ताकि आप सेफ रहें। बट Eyebrow बनाने के लिए आप देख सकते हैं दूरी भी और सेफ्टी भी कितनी अच्छी है और धागा भी अच्छा चल रहा है, ऐसा नहीं है कि किस चीज़ से आपको प्रॉब्लम होगी। सेफ्टी पिन छोटी होनी चाहिए और सेफ्टी पिन की तरफ नॉट नहीं लगानी है, सिर्फ धागे को तीन से चार बार लपेटना है। और ये बैंड अगर आपका खींचता है, जैसे खींच रहा है हल्का सा, तो आप टाइट वाला ब्लैक कलर के आते हैं, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके का, तो ये ज़्यादा सेफ रहेगा क्योंकि ये खींचेगा नहीं और फ्रंट में इसके कोई लेयर्स भी नहीं है तीन चार। तो यहाँ पर भी इस तरीके से आप पिन लगा सकते हैं इसमें और फिर कर सकते हैं इससे भी Eyebrow. तो दोनों में से कोई भी बैंड यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हो चार पांच आइडिया हो गए हैं, आपको मिल गए होंगे। या आपके कुर्ते में बटन भी है तो बनट बटन पे चारों तरफ लपेट सकते हो अपना धागा, बट बटन आपके नेक के थोड़ा सा नीचे होना चाहिए, जो बहुत आसान होगा। तो चार से पांच trick हो गई हैं, मैं आपको अभी नेक्स्ट भी बताती हूँ। और देख रहे हो इससे भी कितना अच्छे से चल रहा है हमारा थ्रेड। मैंने दोनों ही Eyebrows कर दिए हैं अपने क्लाइंट की, आप देख सकते हैं दोनों Eyebrows कितना आसान हो गया। अब मैं वही कॉटन लूँगी जिससे मैंने इन्हें पाउडर लगाया था और उसी से एस्ट्रिंजेंट लगाकर उस कॉटन को फेंक दूंगी ताकि दूसरे क्लाइंट पे यूज़ ना करूँ। और नेक्स्ट है मेरे हाथ में थ्रेड सेफ्टी बेल्ट, ये मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी आपके साथ। देखेंगे किस तरीके से Eyebrow बनाएंगे बिल्कुल सेफ्टी के साथ मास्क लगाए लगाए। और अपने क्लाइंट के जाने के बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ सैनिटाइज, ये स्प्रे बॉटल वाला है, आसानी से पूरी चीज़ों का आप स्प्रे कर सकते हैं, आपको किसी चीज़ से फैलाना भी नहीं पड़ेगा और टच भी नहीं करना पड़ेगा अपनी जो क्लाइंट से पेमेंट लिया उसको भी। तो इस तरीके से सैनिटाइज़ कर देंगे अपने थ्रेड को भी।
तो देखा आपने बिना पैसे खर्च किए पूरी सेफ्टी के साथ किस तरीके से आप threading बना सकते हो। आपको मेरे आइडियाज़ अच्छे लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और करिएगा इस तरीके से Eyebrows अपने parlour में आप भी।
तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें मेरे चैनल को। नई वीडियो चाहिए तो मुझे बता सकते हैं मेरे कमेंट बॉक्स में जाके, और ये वीडियो देखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Bye bye.